नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के 31 नगर निकायों में चुनाव की तैयारी तेज। Bihar से Haj पर जाएंगे 5000 से ज्यादा यात्री। 14 और 15 अप्रैल को होगा पटना साहिब महोत्सव। आज राबड़ी आवास पर लगेगा महागठबंधन का जमावड़ा। IPL 2023 को लेकर धोनी ने बातों ही बातों में किया ये इशारा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के 31 नगर निकायों में चुनाव की तैयारी तेज। राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा Bihar के 31 नगर निकायों में होने वाले चुनाव को लेकर अपनी तैयारी तेज कर दी गई है। बता दें कि आयोग के द्वारा की जा रही तैयारियों को देखते हुए ऐसी संभावना जताई जा रही है कि Bihar के 31 नगर निकायों का चुनाव मई में कराया जा सकता है। बता दें कि फिलहाल आयोग की ओर से इन नगर निकायों की मतदाता सूची का ड्राफ्ट प्रकाशित किया जा चुका है और दावा आपत्ति की अंतिम तिथि 18 अप्रैल निर्धारित की गई है। मालूम हो कि जिन 31 नगर निकाय का चुनाव होने वाला है उनमें 24 नगर निकाय चुनाव ऐसे हैं जिनके पदाधिकारियों का कार्यकाल काफी पहले समाप्त हो चुका है। वहीं बाकी बचे 7 नगर निकाय के पदाधिकारियों का कार्यकाल जून महीने में समाप्त होने वाला है। SSC GD Constable परीक्षा का रिजल्ट जारी। बीते दिन यानी कि 8 अप्रैल को SSC GD Constable के परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थी अपना रिजल्ट एसएससी की आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर देख सकते हैं। मालूम हो कि 50,187 पदों पर भर्ती के लिए हुई लिखित परीक्षा में सफल हुए अभ्यर्थियों के नाम को आयोग की ओर से 4 सूची में जारी किया गया है। वहीं अब SSC GD Constable की शारीरिक दक्षता परीक्षा 15 अप्रैल 2023 से शुरू की जाएगी, जिसमें लिखित परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थी शामिल होंगे। Bihar से Haj पर जाएंगे 5000 से ज्यादा यात्री। राज्य Haj भवन के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस बार Bihar से Haj यात्रा पर जाने वाले लोगों की संख्या कुल 5638 है। लेकिन इसमें सबसे दिलचस्प बात यह है कि 5638 Haj यात्रियों में सबसे कम उम्र 12 वर्ष है, तो वहीं सबसे ज्यादा उम्र 93 वर्ष है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar के जिस जिले के सबसे ज्यादा यात्री Haj पर जाने वाले हैं वह जिला Bihar का राजधानी पटना है, जहां Haj पर जाने वाले यात्रियों की कुल संख्या 670 है। वहीं सबसे कम यात्री जिस जिले से Haj पर जाने वाले हैं वह शेखपुरा है। बता दें कि शेखपुरा से केवल 4 व्यक्ति ऐसे हैं जो Haj पर जाने वाले हैं, जिनमें 2 महिला और 2 पुरुष शामिल है। थर्ड जेंडर को जाति के रूप में कोडिंग करने का मामला पहुंचा High Court में। 15 अप्रैल से Bihar में जातिगत जनगणना के दूसरे चरण की शुरुआत होने वाली है, लेकिन इससे पहले सरकार की ओर से सभी जातियों के लिए कोड संख्या निर्धारित किया गया है, जिसमें ट्रांसजेंडर यानी कि थर्ड जेंडर को भी जाति की तरह पेश कर उसके लिए भी कोड निर्धारित किया गया है। बता दें कि इसको लेकर सामाजिक कार्यकर्ता मंगलमुखी रेशमा काफी नाराज हैं और उन्होंने सरकार के इस फैसले को चुनौती देते हुए High Court में याचिका दायर कर दी है। मंगलमुखी रेशमा का कहना है कि जब पुरुष और महिला जाति में नहीं आ सकते तो थर्ड जेंडर को जाति में कैसे गिना जा सकता है, क्योंकि थर्ड जेंडर के भी माता पिता होते हैं, उनकी भी अपनी जाति होती है, तो फिर थर्ड जेंडर खुद एक जाति कैसे बन सकता है।
मालूम हो कि अपील दायर करने वाले वकील एडवोकेट दीनू कुमार का कहना है कि राज्य सरकार की जातिगत जनगणना करवा रही है, वह उनके अधिकार में नहीं है, क्योंकि यह अधिकार केंद्र सरकार का है और यह संविधान के खिलाफ है। इसलिए Bihar सरकार की ओर से जातिगत जनगणना करवाकर Bihar के जनता का 500 करोड़ रुपए का दुरुपयोग किया जा रहा है। बता दें कि इस मामले पर पहली बहस 18 अप्रैल 2023 को की जाने वाली है। Corona को लेकर Bihar का अस्पताल alert mode में। Bihar में Corona संक्रमण में लगातार बढ़ोतरी होते जा रही है। ऐसे में पिछले 24 घंटे में राज्य में अब तक के सबसे अधिक 46 मरीज मिले हैं। बता दें कि इन 46 मरीजों में सबसे ज्यादा मरीज Bihar की राजधानी पटना से मिले हैं, जिनकी संख्या 28 है। इसके साथ ही अब राज्य में Corona एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर 108 पर पहुंच गई है। वहीं राज्य में बढ़ते Corona मामले को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की तरफ से सभी सरकारी अस्पतालों में इलाज की व्यवस्था रखी गई है। वहीं विभाग की ओर से राज्य के सभी अस्पतालों को alert mode में भी रहने का निर्देश दिया गया है और साथ ही जिला अस्पतालों या पीएचसी में भी संदिग्ध मरीजों आने पर जांच कराने और सूचित करने का निर्देश दिया गया है। 14 और 15 अप्रैल को होगा पटना साहिब महोत्सव। पर्यटन विभाग व जिला प्रशासन के संयुक्त तत्वावधान में आगामी 14 व 15 अप्रैल को Bihar की राजधानी पटना से सटे इलाके पटना साहिब के राजकीय उच्च विद्यालय मंगल तालाब पटना सिटी में दो दिवसीय साहिब महोत्सव का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कलाकार भी भाग लेंगे। बता दें कि दो दिवसीय होने वाले समारोह में सांस्कृतिक विरासत, परंपरा व रीति रिवाज पर आधारित लोक नृत्य व लोक गायन को प्रस्तुत किया जाएगा। इसके साथ ही गुरुवानी, Bihar गौरव गान, भांगड़ा, गिद्ध लोक नृत्य, लोक गायन भी आकर्षक रहने वाले हैं। इसके साथ ही इस कार्यक्रम में Bihar के पर्यटन स्थलों के बारे में भी जानकारी दी जाएगी। बता दें कि इस कार्यक्रम की तैयारी को लेकर 15 कोषांग गठित किया गया है। वहीं मॉडल पदाधिकारी के रूप में उप विकास आयुक्त को वरीय नोडल पदाधिकारी तथा वरिष्ठ पदाधिकारी अनुभाजन व एडीएम सामान्य को नियुक्त किया गया है। इसके अलावा जिला नजारत उप समाहर्ता बा अनुमंडल पदाधिकारी पटना सिटी सहायक नोडल पदाधिकारी बनाए गए हैं। इस कार्यक्रम को लेकर डीएम के द्वारा सभी पदाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि वे सभी अपेक्षित कार्य को समय से व गुणवत्तापूर्ण ढंग से पूरा करें। सासाराम नालंदा हिंसा में नुकसान उठाने वालों को लेकर मुख्यमंत्री ने की घोषणा। रामनवमी के दौरान Bihar के दो शहरों नालंदा और सासाराम में दो समुदायों के बीच हुए हिंसा में नुकसान उठाने वाले को लेकर बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जदयू के इफ्तार पार्टी में एक बड़ी घोषणा की गई है। उन्होंने घोषणा करते हुए कहा है कि जिन भी लोगों का हिंसा में नुकसान हुआ है उनकी भरपाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस मामले की जांच की जा रही है और जो भी दोषी होंगे उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी और जिन भी लोगों का नुकसान हुआ है उसकी भरपाई भी की जाएगी। इसके लिए बात हो गई है। आकांक्षा दुबे मामले में आरोपी समर सिंह को 14 दिनों की न्यायिक रिमांड पर भेजा गया। आकांक्षा दुबे की मौत मामले को लेकर आरोपी पाए जाने वाले भोजपुरी गायक समर सिंह को बीते दिन वाराणसी कोर्ट में पेश किया गया। वहीं एक तरफ जहां मजिस्ट्रेट के द्वारा समर सिंह को 14 दिनों की न्यायिक रिमांड पर भेज दिया गया है, तो वहीं दूसरी ओर समर सिंह के समर्थकों और आकांक्षा दुबे के जाने वाले लोगों के बीच हाथापाई की भी घटना सुनने को मिल रही है। बता दें कि समर सिंह की तरफ से उसके वकील के द्वारा कोर्ट के सामने मामले को लेकर किसी प्रकार का साक्ष्य न होने पर जमानत देने की बात कही गई, जिसका आकांक्षा दुबे की मां के वकील शशांक त्रिपाठी और अन्य के द्वारा विरोध किया गया, जिसके बाद न्यायालय की ओर से समर सिंह को चौदह दिनों की न्यायिक रिमांड पर भेज दिया गया है, जहां उनसे पूछताछ की जाएगी। आज राबड़ी आवास पर लगेगा महागठबंधन का जमावड़ा। इन दिनों Bihar में दावत इफ्तार का दौर चल रहा है। बता दें कि 7 अप्रैल को जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दावत इफ्तार दिया गया था, तो वहीं कल जदयू की ओर से इसका आयोजन किया गया था। ऐसे में आज यानी कि 9 अप्रैल को दावत इफ्तार का आयोजन हर साल की तरह लालू परिवार की ओर से भी किया जा रहा है। बता दें कि लालू परिवार की ओर से आयोजित की जा रही दावत इफ्तार का आयोजन Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के 10 सर्कुलर आवास पर किया जा रहा है, जिसमें डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव, मंत्री तेज प्रताप यादव, पूर्व सीएम राबड़ी देवी और राज्यसभा सांसद मीसा भारती के साथ महागठबंधन के सभी घटक दलों के नेता शामिल होने वाले हैं। मालूम हो कि उसके लिए आमंत्रण पत्र भी बांटा जा चुका है। वहीं आयोजन को लेकर आरजेडी प्रवक्ता एजाज अहमद का कहना है कि इस दावत से जुड़ी सभी तैयारियों का जायजा खुद उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा लिया गया है और साथ ही आज के इफ्तार पार्टी के लिए सभी दलों को आमंत्रण भी भेजा जा चुका है, जिसमें बीजेपी के नेता भी शामिल हैं। इसके अलावा इस इफ्तार पार्टी में शिरकत करने के लिए राज्यपाल को भी आमंत्रित किया गया है। सीएम नीतीश के विपक्षी एकजुटता का clean bowled. पिछले कई महीनों से Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी के खिलाफ देश के सभी विपक्षी पार्टियों को एक साथ करने की कोशिश की जा रही है। वहीं अब उनके विपक्षी एकजुटता पर शरद पवार की ओर से अपना बयान दिया गया है। दरअसल महाराष्ट्र के कदावर नेता शरद पवार के द्वारा एक इंटरव्यू में अदानी विवाद को लेकर पूछे गए सवाल पर ऐसी लाइन पकड़ी गई है जिससे विपक्षी एकजुटता का मामला पीछे छूट गया। हालांकि इस दौरान उन्होंने यह भी कहा कि विपक्षी एकजुटता जरूरी है, लेकिन सभी पार्टियों की विचारधारा बिल्कुल अलग अलग है। हमने कहा कि मेरे जैसे व्यक्ति विपक्षी एकजुटता के पक्षधर है, पर हमारा पूरा फोकस विकास पर है। बता दें कि शरद पवार ने तब कहा था कि एक समय था जब पक्ष को सरकार की आलोचना करनी होती थी, तब टाटा बिरला का नाम लेते थे, लेकिन ठीक वैसे ही जैसे वर्तमान समय में विपक्ष अडानी अंबानी का नाम लेकर हमले करते हैं। तेज प्रताप पर सुशील मोदी का हमला। Bihar सरकार के वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव के साथ वाराणसी में हुए बदसलूकी को लेकर किए गए वाराणसी के सिगरा थाना में शिकायत पर Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा के सदस्य सुशील कुमार मोदी के द्वारा तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि Bihar के वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव के साथ जो वाराणसी में व्यवहार किया गया है, उससे Bihar की छवि खराब हो गई है। अपने मंत्रियों के अमर्यादित आचरण और अनर्गल बयानों पर मुख्यमंत्री का कोई नियंत्रण नहीं है। उन्होंने कहा कि होटल के प्रबंधन के अनुसार तेज प्रताप यादव ने समय रहते कमरा खाली नहीं किया और वाजिब बिल का भुगतान नहीं किया। उनका यह व्यवहार Bihar को शर्मसार करने वाली घटना है। तेज प्रताप यादव ने इससे पहले भी होली पर ऐसा ही काम किया था।
तेजस्वी यादव से मिल Bihar के खिलाड़ियों को निखारने में मदद करेगी Gopichand Badminton Academy. Bihar में खेलों को बढ़ावा दिया जा सके, इसके लिए Bihar सरकार के द्वारा कई कोशिशें की जा रही हैं। इसी के तहत पुलेला गोपीचंद, जो कि पूर्व अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खिलाड़ी और वर्तमान में राष्ट्रीय बैडमिंटन के कोच है, वह Bihar के प्रतिभावान खिलाड़ियों को बैडमिंटन का टिप्स देने के लिए Bihar की राजधानी पटना पहुंचे हुए हैं। बता दें कि इस दौरान उन्होंने खिलाड़ियों को टिप्स देने के साथ साथ 20 बेस्ट खिलाड़ियों का चयन भी किया है, जिसमें से 10 खिलाड़ी को Gopichand Badminton Academy में प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसी सिलसिले में उन्होंने बीते दिन देर रात Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से भी मुलाकात की, जिसकी जानकारी खुद तेजस्वी यादव के द्वारा ट्विटर पर दी गई है। बता बता दें कि इस मुलाकात के दौरान उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और राष्ट्रीय बैडमिंटन कोच गोपीचंद और खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन के बीच में Bihar के खेल और खिलाड़ी के बढ़ते कदम पर चर्चा की गई और साथ ही एक समझौता भी हुआ कि राष्ट्रीय बैडमिंटन कोच गोपीचंद अपने अकादमी में Bihar के बैडमिंटन पर शिक्षकों को प्रशिक्षित करेंगे। इसके अलावा तेजस्वी यादव के द्वारा ट्वीट कर यह भी जानकारी दी गई है कि Bihar में एक खेल विश्वविद्यालय की भी स्थापना की जा रही है। Prashant Kishor ने की Bihar और तमिलनाडु की तुलना। राजनीतिक रणनीतिकार Prashant Kishor के द्वारा अपने जनसुराज पदयात्रा के दौरान सारण के सोनपुर में एक आम सभा को संबोधित करते हुए Bihar और तमिलनाडु के बीच तुलना करते हुए कहा गया कि हमें समझने की जरूरत है कि आखिर Bihar से गरीबी खत्म क्यों नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि आज़ादी के समय Bihar और तमिलनाडु विकास के मामले में बराबर थे, लेकिन आज तमिलनाडु Bihar से छह गुना आगे पहुंच चुका है। तो हमें यह समझने की जरूरत है कि आखिर यह हुआ कैसे, क्योंकि जब तक हमें रोग का पता नहीं चलेगा तब तक हम इस समस्या से ऊपर नहीं उठ पाएंगे। कई लोग यह मानते हैं कि सरकार और नेता काम नहीं कर रहे हैं इसलिए Bihar पिछड़ गया है, लेकिन असली वजह यह है कि अगर Bihar को सुधारना है तो शिक्षा, रोजगार और पूंजी के अवसर पैदा करने होंगे। लोगों के हाथ में पैसा देना होगा, तब जाकर कहीं Bihar का भला होगा। उन्होंने कहा कि आज के समय में Bihar सबसे गरीब, सबसे पिछड़ा, अशिक्षित और बेरोजगारी वाला राज्य है, जिसे हमें ठीक करने की जरूरत है। IPL 2023 को लेकर धोनी ने बातों ही बातों में किया ये इशारा। बीते दिन IPL के सोलहवें सीजन के बारहवें मैच में चेन्नई सुपर किंग्स के द्वारा मुंबई इंडियंस की टीम को सात विकेट से मात दिया गया। वहीं मैच खत्म होने के बाद चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के द्वारा मैच पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया कि हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हमने दीपक को पहले ओवर के बाद गंवा दिया, लेकिन इसके बाद स्पिनरों ने अच्छी गेंदबाजी की, जिससे हमने मुंबई इंडियंस को 160 रनों तक रोक दिया। मुझे ऐसा लगता है कि तुषार पांडे सुधार कर सकते हैं, खास तौर पर जिस तरह से उन्होंने रोहित को आउट किया, वहीं जिस तरह से अजिंक्य रहाणे आउट हुए वह हमारे लिए थोड़ा दुखद था। महेंद्र सिंह धोनी ने कहा कि हम जो चाहते हैं उससे बहुत दूर है, लेकिन हम हर मैच में कुछ अच्छा करना चाहते हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद सकीर हुसैन, कविता कुमारी, उमेश ऋषिदेव, शंकर मुखिया, नुन्नू गोलू कुमार, कुश कुमार यादव, पुरुषोत्तम कुमार, किशन कांत कुमार, अनवर करीम खान, मनीष कुमार, के ए पटेल, रंजीत मिश्रा, एस के राज, कन्हैया कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, IPL में आपका मन पसंदीदा खिलाड़ी कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।